नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है मनोज की फिल्मी दुनिया में। बॉलिवुड में महानायक के नाम से मसहूर अमिताब बच्चन ने इंडस्ट्री को एक से बढ़कर एक बहतरीन फिल्में दी हैं। 1976 में बनी कभी कभी भी उन्ही फिल्मों में से एक थी। इस फिल्म से जुड़े कई ऐसे किस्से हैं जिससे आप जरूर रूबरू होंगे। लेकिन कई किस्से ऐसे भी हैं जिनकी जानकारी सायद आपको ना हो। तो आईए आज की वीडियो में बात करते हैं येस चोपड़ा के निर्देशन में बनी फिल्म कभी कभी की। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है। प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को चरूर प्रेस कर दीजेगा दोस्तों। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। प्रेटु सिंग ने एहम भूमी का निभाई थी। इस फिल्म में अमिताब बच्चन के माता-पिता, हरीवन्स राय बच्चन और तेजी बच्चन भी नजर आये थे। फिल्म में साधी के एक सीन में इन दोनों को देखा जा सकता है। फिल्म में ये दोनों राखी के माता- में के गाने को मसहूर संगीत का लक्स्मिकांथ प्यारेलाल से कंपोज कराना चाहते थे। लेकिन साहिर적 लुद्यानवी को लगता था कि लग्स्मिकांथ प्यारेलाल उनके गीतों के साथ Quand inangenable श्यनियोंगे। आखिरकार खायामी इन फिल्म की सूटिंग कस्मीर में की थी फिल्म के स्टार कास्ट का पूरा परिवार इस दोरान कस्मीर में रहा था ये फिल्म येस चोपडा के बहतरीन अनुभव वाली फिल्म थी इस फिल्म से पहले अमिताब की इमेज एंगरी यंग मैन वाली थी लेकिन इस फिल्म की सकस्स के बाद उन्हें रोमांटिक हीरो के लिए भी कास्ट किया जाने लगा येस चोपड़ा फिल्म में रिसी कपूर के आपोजिट पहले परवीन बॉबी को लेना चाहते थे लेकिन बाद में ये रोल नीतु सिंग को मिला इसी फिल्म के दोरान रिसी कपूर और नीतु सिंग का अफेर सुरू हुआ था इतना ही नहीं कई सालों के बाद राजे स्खन्ना ने दावा किया था कि इस फिल्म में लीड रोल यानि अमिताब बच्चन की जगह वो पहली पसंद थे तो दोस्तो मैं अपना वीडियो यहीं समाप्त करता हूँ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए आप सभी को टाटा वाइबा टेक केर